हमारी जो प्रमुख मांगे रही है, उससे पहले जो सभी 50 से अधिक लोग जिनकी मौत हुई, हम उनके परिवारों के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त करते हैं। आम लोग हो, पुलिस के अधिकारी हो, जिसमें अंकित शर्मा शामिल है, पुलिस के कांस्टेबल एक उसमें शामिल है, ये तमाम लोगों के परिवारों के प्रति हम अपनी गहरी, अ, गहरा शोक व्यक्त करते हैं और ये उम्मीद करते हैं कि जो जख्मी है वो जल्दी से जल्दी ठीक हो। लेकिन हमारी ये मांग रहेगी कि Anurag thakur, Parvesh verma, Kapil Mishra, Abhay Verma, इनके ऊपर बगैर कोई समय और अधिक लेते हुए एफआईआर दर्ज हो और कानूनी कार्रवाई उन, उनके ऊपर शुरू होनी चाहिए। दो एसआईटी गठित करने का काम हुआ है, लेकिन एसआईटी से बहुत कुछ सामने आएगा इस पर हमें भरोसा नहीं है और इसलिए हम ये मांग करते हैं कि एक इंडिपेंडेंट जुडिशियल इंक्वायरी हो जो High Court या Supreme Court के वर्तमान न्यायाधीश के निगरानी में हो। ये हमारी एक प्रमुख मांग हो ताकि ये दंगों के पीछे, ये हिंसा के पीछे कौन जिम्मेदार है वो एक निष्पक्ष तरीके से पूरे मुल्क के सामने आए और इस तरह की घटनाएं फिर ना हो, उस दिशा में कुछ हम कदम आगे बढ़ा सके। जो सरकारी अधिकारी, जो पुलिस के अधिकारी जिन्होंने अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन ठीक ढंग से नहीं किया, उन पर भी तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए। ये हमारी मांग है, क्योंकि कई सारे लोगों ने हमारे सामने अपनी बात रखते हुए ये शिकायत करी कि पुलिस अधिकतर मुकदर्शी बनी हुई जगह-जगह पर पाई गई। ये भी हकीकत है कि कुछ पुलिस अधिकारी घायल हुए, कुछ पुलिस के लोग, लोगों की मौत भी हुई, लेकिन ये भी उतनी ही हकीकत है कि पुलिस अधिकतर जगहों पर ये मुकदर्शी देखी गई और लोगों का विश्वास पूरी तरह से पुलिस पर का ये टूट चुका है। हमारे समाज के दो प्रमुख समुदायों में भी एक भारी अंतर और अविश्वास का माहौल बना हुआ नजर आता है और इसलिए हमारी ये और एक मांग है कि तुरंत इन इलाकों में खास करके बच्चे और महिलाओं का काउंसलिंग करने का काम ये शुरू होना चाहिए, ताकि जो दूरी समुदाय, दो प्रमुख समुदाय के बीच निर्माण हुई है, वो दूरी जल्द से जल्द हम पाटने में कामयाब हो, ताकि दिल्ली फिर से सामान्य तरीके से रह सके।